आदिम जाती कल्यान विभाग द्वारा मादमिक सिक्षक एबं उच्च मादमिक सिक्षकों की विसेवार प्राउधिक चैन सूची जारी कर दी गई है जिसे आप कैटिगरी वाइज और सब्जेक्ट वाइज MP Online के पोर्टल से चेक कर सकते हैं आईए देखते हैं कि जो प्राउधिक चैन सूची है इसे हम कैसे MP Online के पोर्टल से चेक कर पाएंगे MP Online के पोर्टल से चैन सूची चेक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या कंपीटर में किसी भी ब्राउजर को उपन करना है और ब्राउजर के एड्रेस बार में आपको टाइप करना है trc.mponline.gov.in इतना टाइप करके से सेर्च कर लें सेर्च करते ही कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हमारे सामने आ जाएगा जहां दो option हमें दिखाई देंगे पहला dpi और दूसरा travel तो आदिम जाती कल्यान विभाग की जो प्राउधिक chain सूची है इसे चेक करने के लिए जो second option है travel का इस पर click करना है click here के यहाँ पर option दिया गया है इस पर click कर दें जैसे हम click करेंगे तो एक नए interface open होगा जहाँ पर तीन option आएंगे पहला उच माझमिक सिक्चक दूसरा माझमिक शिक्चक और तीसरा प्रात्मिक शिक्चक अब यदि आपको उच माझमिक सिक्चकों की जो प्राउधिक chain सूची है इसे ч actively हो तो पहले option उच माझमिक सिक्चक इस option पर करना होगा और यदि माजमिक सिक्षकों की चैन सूची चेक करना हो तो माजमिक सिक्षक इस option पर किलिक कर दें जैसी आप इस option पर किलिक करेंगे तो एक नए page में कुछ निर्देश आ जाएंगे जहां से आप प्रावधिक चैन सूची चेक कर सकते हैं जैसे हम click करेंगे तो एक नई tab open हो जाएगी जहां से आपको सबसे पहले post select करना होगा तो यदि आपको उच्छ माध्मिक सिक्षकों की chain सूची check करना हो तो पहले option पर click करें और माध्मिक सिक्षकों की chain सूची check करना हो तो जो second option है मादमिक सिक्चक इस पर किलिक कर दें इसके उपरांद आपको subject select करना होगा तो यहाँ पर subject कर भी option दिया गया है तो इस option से आपको subject select कर लेना है आप जिस subject की चैन सुची check करना चाहते हैं वो subject आप यहाँ से select करना है इसके उपरांद हम देखेंगे कि यहां से category भी आपको select करना होगा category के लिए option दिया गया है selection category तो आप यहां पर click करके जो भी category की list चेक करना चाहरे है वो category आप यहां से select कर सकते हैं अब यहां पर हम देखेंगे कि guest faculty का भी option दिया गया है guest faculty और non guest faculty तो जो भी option आपके लिए suitable हो आप उस option पर click करें इसके उप्रान जो capture code दिया गया है यहां पर जो digit दिये गये हैं इन्हें जोड़कर इस box में लिखना है तो हम type कर देते हैं और so इस option पर click कर दें जैसे आप so पर click करेंगे तो आपने जो option उपर select किये हैं इन बिसियों से संबंदित जो chance उची है वो open हो जाएगे जैसे आप देख सकते हैं यहां पर provisional selection list दिया गया है और इसमें अभ्यरती का नाम है साथ में role number, rank और जो marks हैं वो सभी कुछ इसमें दिया गया है साथ में subject कि subject से selection हुआ है वो subject भी इसमें दिया गया है तो इस प्रकार आप बहुत ही असानी से category wise और subject wise जो selection list है ट्राइवल की वो check कर सकते हैं ट्राइवल विभाग दौरा selection list जारी कर दी गई है अब इन में से बहुत सारे ऐसे अभ्यरती हो सकते हैं जिन्होंने सिक्षव विभाग में भी जोईन कर लिया होगा तब ऐसी परिस्तिती में ट्राइवल विभाग की जो betting list है वो भी सेग्र जारी की जा सकती है एथी ट्राइवल विभाग में माजमिक सिक्षक एबं उच्च माजमिक सिक्षकों के चैन सूची के संबन में एक बहुत ही महत्पून जानकारी आसा है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी मिलते हैं कुछ इसी परकार की जानकारियों के साथ में अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद